हेलो स्टूडेंट्स, एक बार हम फिर आपसे ऑनलाइन वीडियो के माध्यम से जुड़ने जा रहे हैं। कुछ टॉपिक्स जिनका हमने पीडीएफ डाल दिया था, हम पुनः आपके साथ उन्हीं टॉपिक्स को आ, शेयर कर रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है acid base strength and hardness softness. क्या अम्ल क्षार प्रबलता और कठोरता मृदुता में कोई रिलेशन है? कि हम क्या कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस हैं वो कठोर होते हैं और जो वीक एसिड्स बेस हैं उन्हें हम सॉफ्ट कह सकते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, कठोरता एवं मृदुता का तात्पर्य कठोर कठोर एवं मृदु मृदु की अन्योन्य क्रिया से प्राप्त संकुल के अतिरिक्त स्थायित्व से है, जो कि अम्ल क्षार प्रबलता से भिन्न है। जो एसिड बेस कंसेप्ट है, H S A B principle है, वह एसिड बेस स्ट्रेंथ से बिल्कुल अलग है, क्योंकि एसिड बे हार्डनेस सॉफ्टनेस जो कंसेप्ट है, हम उसमें जो कॉम्प्लेक्स हैं उनकी एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करते हैं। यदि हम इसको कुछ एग्जाम्पल लें, जैसा कि आप जानते हैं कि जो क्षारों जो बेसिस हैं उनकी बेसिक स्ट्रेंथ जो है, यदि हम एसिडिक मीडियम में देखते हैं, जलीय माध्यम में देखते हैं, तो हम प्रोटॉन के संदर्भ में निकालते हैं। मतलब जो बेस है उनकी बेसिसिटी को हम प्रोटोनिक कंसेप्ट यदि हम लगाते हैं, H प्लस के संदर्भ में हम निकालते हैं। फॉर एग्जाम्पल यदि जैसे H प्लस है उसकी बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तो ये बी एच प्लस हम लिख सकते हैं। तो प्रोटोनिक कंसेप्ट के अनुसार जो प्रबलता का क्रम है, जो बेस है उनकी जो बेसिक स्ट्रेंथ है उनकी बेसिसिटी के क्रम में हम लगाते हैं, तो ओ OH है, ओ OH की basicity S O three two minus से ज़्यादा है, सल्फाइड से ज़्यादा है, और सल्फाइड की बेसिसिटी फ्लोराइड से ज़्यादा है। इट मीन्स जो ओ OH है वो H प्लस के साथ उसकी बेसिसिटी ज़्यादा है, उसकी उसके साथ जो है बॉन्ड बनाने की जो है स्ट्रेंथ ज़्यादा है, उसकी बेसिसिटी ज़्यादा होगी फ्लोराइड के कंपैरिजन में। तो बेसिसिटी का क्रम ये है। लेकिन यदि हम हार्डनेस सॉफ्टनेस से देखते हैं तो हम जानते हैं कि जो ओ OH है वो हार्ड है, फ्लोराइड भी हार्ड बेस है, जबकि सल्फाइड जो है सॉफ्ट बेस है। तो बेसिसिटी और हार्डनेस सॉफ्टनेस हम देख रहे हैं तो दोनों का जो क्रम है वो अलग-अलग है। तो नियमानुसार प्रबल, हम जानते हैं कि जो एसिड बेस है, प्रबल एसिड अथवा क्षार, जो प्रबल एसिड या बेस है वो दुर्बल को रिप्लेस कर देता है। एसिड बेस स्ट्रेंथ जो सिद्धांत है उसके अनुसार जो स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस है वो वीक को रिप्लेस कर देता है। और H S A B principle के अनुसार जो हार्ड है वो हार्ड के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है और जो सॉफ्ट है वो सॉफ्ट के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है। कुछ एग्जाम्पल लेकर हम इन्हें समझा रहे हैं। हमने एक ही रिएक्शन ली है acid base strength के लिए। सल्फाइड की एच एफ के साथ रिएक्शन कराते हैं तो H S O three minus plus F minus बनेगा। एस ओ थ्री हमें पता है सॉफ्ट एसिड है, एच एफ के अंदर एच हार्ड है, एसिड है और फ्लोराइड जो है वो हार्ड बेस है। जब H S O three minus बन रहा है तो एच जो है हार्ड है, सल्फाइड सॉफ्ट बेस है और ये हार्ड बेस है। यह रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है। जो सल्फाइट है वो फ्लोराइड से स्ट्रॉन्ग बेस है, उसकी बेसिसिटी फ्लोराइड से ज़्यादा है और फ्लोराइड से ज़्यादा है तो जो जो आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है वो वीक एसिड को, स्ट्रॉन्ग बेस है वो वीक बेस को फ्लोराइड को रिप्लेस कर देगा और H S O three minus बन जाता है। तो acid base strength के अकॉर्डिंग ये रिएक्शन हो रही है। लेकिन यदि हम H S A B principle के अनुसार हम देखते हैं तो sulphite S O three minus two minus जो है जो सॉफ्ट एसिड है और फ्लोराइड है वो हार्ड बेस है, तो सॉफ्ट जो है हार्ड को रिप्लेस कर रहा है। तो एच एस ओ थ्री बन रहा है जो कि एच हार्ड एसिड है और ये सॉफ्ट बेस है। H S A B principle के अनुसार ये रिएक्शन नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये रिएक्शन होती है। यहाँ पर जो है acid base strength rule follow कर रहा है और H S A B principle की धारणा का उल्लंघन हो रहा है। इस तरह इस रिएक्शन के अंदर यदि हम देखते हैं ओ एच की रिएक्शन हम कराते हैं, O H plus C H three H G S O three minus, O H hard base है, मिथाइल मरकरी सॉफ्ट एसिड है, सल्फाइड सॉफ्ट बेस है और रिएक्शन करके बन रहा है C H three H G O H. ये C H three H G soft acid है, ओ एच हार्ड बेस है और S O three two minus बन रहा है। यहाँ पर हार्ड बेस है वो सॉफ्ट बेस को रिप्लेस कर रहा है और रिएक्शन क्या हो रही है, soft acid soft base strong होना चाहिए ऐसे प्रिंसिपल के अनुसार, लेकिन बन क्या रहा है C S three H G O H जो कि सॉफ्ट एसिड और हार्ड बेस का कॉम्बिनेशन है। तो यहाँ पर भी H S A B principle का उल्लंघन हो रहा है, लेकिन ओ एच जिसकी बेसिसिटी सल्फाइड से ज़्यादा है, स्ट्रॉन्ग बेस ने सॉफ्ट बेस को रिप्लेस कर दिया। अगेन यहाँ पर भी H S A B principle follow नहीं हो रहा है। इसमें दोनों कंसेप्ट अलग अलग है। हम थर्ड रिएक्शन लेते हैं, यहाँ पर methyl C H three H G F H S O three minus के साथ रिएक्शन कर रहे हैं तो ये कंपाउंड बन रहा है। ये जो कंपाउंड है वो सॉफ्ट एसिड और हार्ड बेस कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। ये हार्ड एसिड और सॉफ्ट बेस से। एच एस ए बी के अनुसार ये दोनों लेस स्टेबल है और मिलकर के बनाते हैं C S three H G S O three minus, जो कि सॉफ्ट सॉफ्ट इंट्रैक्शन से बना है, ज़्यादा स्टेबल है, और एच एफ बनता है जो कि हार्ड हार्ड है। तो यहाँ पर H S A B principle लागू हो रहा है। अब यदि एसिड बेस कंसेप्ट हम देखें तो हमें पता है जो फ्लोराइड है, जो एस ओ थ्री माइनस है, वो फ्लोराइड से स्ट्रॉन्ग बेस है। तो एस ओ थ्री किसको रिप्लेस कर दिया? फ्लोराइड को। तो यहाँ पर दोनों ही कंसेप्ट लागू हो रहे हैं। तो दोनों कंसेप्ट अलग-अलग हैं। हार्ड एसिड बेस कंसेप्ट में हार्ड हार्ड के साथ, सॉफ्ट सॉफ्ट के साथ बनाता है, जबकि बेसिक एसिडिटी और एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ डिपेंड कर रही है कि बेस की प्रोटॉन के कंसेप्ट में, प्रोटोनिक कंसेप्ट हम देखें तो उसकी बेसिसिटी कितनी है, कि उसकी प्रोटॉन के साथ एफिनिटी कितनी है। हमने एच एस ए बी के लिए हमने एक प्रैक्टिकल कंसेप्ट लिया था, जिसके अकॉर्डिंग हमने वैल्यूज़ पहले हमने निकाली थी। हमने पहले करा था जब कि यदि लॉग के बराबर हमने निकाला था equal to log K S plus log K, log K S बराबर हो गया पी के, लॉग के एस है जो फॉर्मेशन कांस्टेंट यहाँ पर वो बराबर है log C H three H G P plus upon B की concentration and concentration of C H three H G plus. P K को हम जानते हैं, पी के होता है माइनस लॉग होता है, माइनस लॉग ऑफ के बराबर है B H plus upon B concentration of B and concentration of H. यदि लॉग के की वैल्यू, यहाँ हमने देखा लॉग के की वैल्यू जो कि फॉर्मेशन कांस्टेंट है या बेस की मिथाइल मरकरी के साथ एफिनिटी थी, यदि ये ज़्यादा है, इसकी वैल्यू पी के से ज़्यादा है तो जो बेस होगा वो सॉफ्ट बेस होगा, और यदि पी के की वैल्यू लॉग के एस से ज़्यादा है तो वो हार्ड बेस होगा। इसका मतलब जो प्रोटॉन एफिनिटी है बेस की एच प्लस के साथ ज़्यादा है तो वो तो होगा हार्ड, और मिथाइल मरकरी के साथ ज़्यादा है तो वो होगा सॉफ्ट। मतलब यहाँ ये जो बेसिसिटी है वो कंपैरेटिव है कि बेसिसिटी एच प्लस के साथ ज़्यादा है या मिथाइल मरकरी के साथ ज़्यादा है, जबकि स्ट्रेंथ जो है बेसिसिटी क्या डिपेंड कर रही है एच प्लस के साथ उसकी एफिनिटी को। यहाँ जो एफिनिटी है वो कंपैरेटिव है H S A B principle के अंदर, जबकि एसिड बेस स्ट्रेंथ के अंदर प्रोटोनिक कंसेप्ट के अंदर बेसिसिटी जो है एच प्लस के साथ जो एफिनिटी पर सिर्फ डिपेंड कर रही है। तो हमने देखा कि दोनों कंसेप्ट अलग है।
तो इसका मतलब क्या हुआ, जो हार्ड बेस है, हार्ड बेस के लिए पी के की वैल्यू के एस से ज़्यादा है और सॉफ्ट बेसिस के लिए पी के की वैल्यू लॉग के एस से कम है। तो सल्फाइड है S two minus, triethyl phosphine है, दोनों की H plus के साथ एच प्लस और मिथाइल मरकरी के दोनों के लिए बेसिसिटी ज़्यादा है, लेकिन मिथाइल मरकरी के लिए बेसिसिटी जो है H plus के कंपैरिजन में द टेन लैक्स गुना अधिक है, इसलिए दोनों ही जो है सॉफ्ट बेस है। अब हम एक टेबल लेके इस चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे। इसी प्रकार जो ओ एच आयन हम देखेंगे कि H plus और मिथाइल मरकरी दोनों के लिए प्रबल है, बेसिसिटी दोनों के लिए ज़्यादा है, लेकिन H plus के लिए जो बेसिसिटी है वो, वो मिथाइल मरकरी की तुलना में ज़्यादा है। अब H plus के लिए ज़्यादा है तो क्या होगा, कठोर होगा, और मिथाइल मरकरी के लिए ज़्यादा है तो सॉफ्ट होगा। लेकिन दोनों के लिए ज़्यादा है, दोनों के लिए वो स्ट्रॉन्ग है, लेकिन उसकी H plus के लिए जो बेसिसिटी है मिथाइल मरकरी के कंपैरिजन में ज़्यादा है, इसलिए वो हार्ड है। इसको हम एक पूरी दोबारा हम एक टेबल के द्वारा इसको बहुत अच्छी तरह से हम देख सकते हैं। हमने यहाँ एक टेबल बनाई है। जो भी लिगेंड है, लिगेंड के अंदर जो डोनर एटम है, जो उससे लिगेंड मेटल आयन से जुड़ेगा, उस एटम की को हमने लिखा है, जो बेस है यहाँ पर, जो हमने बेस लिखे हैं फ्लोराइड, ब्रोमाइड, आयोडाइड, और इन बेसिस के अंदर जो है बॉन्डेड एटम जो मेटल से जुड़ेगा उनको हमने लिख रखा है। और ये हमने केस लिखा है मिथाइल मरकरी के लिए एक साथ एफिनिटी, और पी के है H plus के साथ एफिनिटी। फ्लोराइड है, फ्लोराइड में बॉन्डेड एटम है फ्लोरीन। फ्लोरीन की बेसिसिटी देखिए मिथाइल मरकरी के लिए 1.5, प्रोटॉन के लिए 2.85, मतलब दोनों के लिए एफिनिटी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन H plus के लिए एफिनिटी मिथाइल मरकरी से ज़्यादा है, तो ये क्या होगा, हार्ड होगा। तो हम जानते हैं कि फ्लोराइड एक हार्ड बेस है। आयोडाइड के अंदर डोनर एटम है आयोडीन, केएस की वैल्यू या मिथाइल मरकरी के लिए वैल्यू जो एफिनिटी है वो 8.6 है, काफ़ी ज़्यादा है। पीके के लिए वैल्यू वो नेगेटिव है, मतलब H plus के साथ उसकी एफिनिटी बहुत कम है, इसलिए जो आयोडाइड है वो एक सॉफ्ट बेस है। सल्फाइड को हम देखें, हमने जो ऊपर बताया था, कंपेयर किया था, सल्फर एटम है डोनर एटम, इसकी एफिनिटी मिथाइल मरकरी के लिए और H plus दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा है, बेसिसिटी बहुत ज़्यादा है। देखिए H plus के लिए बहुत ज़्यादा है, मिथाइल मरकरी के लिए बहुत ज़्यादा 21.2, देखिए कंपेयर करें तो मिथाइल मरकरी के लिए ज़्यादा है, इसीलिए सॉफ्ट बेस है।
थायोसाइनेट की देखें हम, यहाँ पर डोनर एटम सल्फर ले रहे हैं, के एस वैल्यू है six point zero five, P K value है माइनस फोर, तो ये ज़्यादा है मिथाइल मरकरी के लिए, इसलिए सॉफ्ट है। अब एन एच थ्री के केस में हम देखते हैं अमोनिया के लिए, तो अमोनिया के अंदर जो डोनर एटम है वो नाइट्रोजन है। के एस वैल्यू देखिए सेवन पॉइंट सिक्स है, पी के वैल्यू नाइन पॉइंट फाइव, दोनों ही ज़्यादा है, मैं दोनों के लिए एफिनिटी ज़्यादा है, लेकिन एच प्लस के लिए एफिनिटी ज़्यादा है, तो ये हार्ड है बेस। ट्राइल्काइल फास्फीन देखते हैं, इसमें डोनर एटम है फास्फीन, देखिए मिथाइल मर्करी के लिए एफिनिटी फिफ्टीन पॉइंट है, पी के वैल्यू भी एट पॉइंट, दोनों के लिए एफिनिटी ज़्यादा है, लेकिन एच प्लस के कंपैरिजन में मिथाइल मर्करी के लिए एफिनिटी ज़्यादा है, इसीलिए सॉफ्ट है। तो जो दोनों कंसेप्ट हैं, हम देखा कि दोनों कंसेप्ट अलग-अलग हैं। अलग-अलग का हमने एक बार देखी कि एच एस ए बी में ये कंपैरेटिव है कि मिथाइल मर्करी के लिए ज़्यादा बेसिसिटी या एच प्लस के लिए ज़्यादा है, यदि हम बेस के बारे में बात करते हैं। और प्रोटोन ये और एसिड बेस स्ट्रेंथ हम देखते हैं तो बेसिसिटी हम सिर्फ देख रहे हैं एच प्लस के लिए कि कम है या ज़्यादा है, तो जिसकी ज़्यादा है वो स्ट्रॉन्ग होगा, जिसकी कम है वो वीक होगा। लेकिन एच एस ए बी के अंदर ज़्यादा किसके लिए है, तो हार्डनेस सॉफ्टनेस कंसेप्ट और जो H S A B principle है दोनों अलग-अलग है। हम ये नहीं कह सकते कि जो स्ट्रॉन्ग एसिड है या स्ट्रॉन्ग बेस है वो हार्ड होगा और जो वीक है वो सॉफ्ट होगा, ऐसा नहीं होता। तो हमने देखा किस तरह से हार्डनेस सॉफ्टनेस एक दूसरे से डिफरेंट है। Thank you.